जन्म कुंडली के पंचम भाव में देवगुरु बृहस्पति हों और दसम भाव में चंद्रमा हो तो सीधी सी बात है, छठवें आठवें का संबंध हुआ, सकट योग बना। लेकिन अगर ऐसी स्थिति जन्म कुंडली में बनती हो जहां गुरु कुंडली के पंचम में और चंद्रमा कुंडली के दसम में हो, तो इस योग के होने से जातक राजा, राजा के समतुल्य तपस्वी और बुद्धिमान होता है। उच्च कोटि की यह स्थिति बन जाती है, लेकिन केवल यह बनता पंचम और दसम के संबंध से ही है और कहीं नहीं है। यह भी सकट योग, लेकिन यह योग दुर्योग नहीं, वरन राजयोग प्रदायक बन जाता है।